Hello everyone, good morning. कैसे हैं आप सभी? मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत बहुत अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे और मस्त होंगे। तो आप सभी का फिर से एक न्यू ब्लॉग वीडियो में स्वागत है। और टाइम हो रखा है सुबह के बजे हुए हैं, दस के समथिंग बजे हुए हैं और हम जा रहे हैं चाचा जी के घर। और अभी मैंने आपको दिखाया यहाँ पे चाचा जी का पहला घर था, तो उसके बारे में मैं आपको ब्लॉग में बाद में बताऊंगी। तो बस आज है सत्यनारायण की पूजा चाचा जी के घर, तो उसी के लिए सुबह से दो तीन बार कॉल कर चुके थे वो आने के लिए कि आ जाओ आ जाओ, क्योंकि हर पूर्णमासी को वो सत्यनारायण की कथा कराते हैं। तो हम यहाँ पे थे तो वो फ़ोन कर रहे थे, तो सारे काम तो कर लिए थे, पूजा पाठ की तैयारी भी पूरी कर ली थी। और ज़्यादा कुछ लोगों का खाना नहीं था, कन्या कन्या भोज था, जैसे ग्यारह कन्या थी और बस हम लोग थे। तो खाना भी बनाया था, तो खाना चाचा और चाची ने मिलके तैयार कर लिया था। बस आके आटा लगा हुआ रखा था, पूड़ियाँ सेकनी थी, तो बस मैंने और दीदी ने आके पूड़ियाँ सेक दी हैं। और दीदी कर रही हैं यहाँ पे, कोई भी शुभ काम होता है, पूजा हुई या पाठ, बिना चौक काढ़े पूरी होती नहीं है। तो यहाँ पे दीदी चौक लगा रही थी आटे से। और यहाँ पे ये ठाकुर जी वगैरह सत्यनारायण भगवान की पूजा में जो सामग्री लगती है, सामान लगता है, वो सारी चीज़ें लगा दी हैं। और पंडित जी थोड़ा सा आने में हो गए थे लेट, क्योंकि ग्यारह बजे का शायद उनको टाइम दिया था। फिर वो चले गए थे कहीं और कथा करने के लिए, क्योंकि उनको कहीं और मिल गई थी कथा, तो सोचा कि पहले वहाँ कर देता हूँ और बाद में फिर यहाँ कर देंगे। तो यहाँ आने में अभी बारह, साढ़े बारह एक बज गया था, मतलब बहुत लेट हो गया था। बच्चे भी आ, वैसे और बच्चे तो खा खा के आए थे खाना, लेकिन हमारे न तो हम खा के गए थे न बच्चे खा के गए थे, क्योंकि पूजा थी ना, इस वजह से तो किसी ने नहीं खाया था। तो अभी आ गए पंडित जी, तो बस फटाफट से पहले तैयारी कर रहे हैं। पहले जो कथा होती है सत्यनारायण भगवान की, और वो कही जाएगी।
भगवान की पूजा अवश्य करूँगा सत्य की ही कारण। उस दिन उस ब्राह्मण को भिक्षा में बहुत सौंदर्य प्राप्त हुआ। उसी दिन से उन्होंने पके हुए केले के फल, घी, दूध, गेहूँ का चूर्ण, तामूल पूंगी फलम अक्षताम मिष्टान सह सामग्री लेकर अपने घर गए। अपने घर जाकर अपने सभी भाई बंधु।
तो कथा संपूर्ण हो चुकी है और यहाँ पे हवन की तैयारी होने लगी है। और चाचा जी के ना एक ही लड़का था जो कि अब इस दुनिया में नहीं है, और इस घटना को हुए लगभग चार चार साल बीत चुके हैं। लेकिन वो चीज़ें ना आज भी आँखों के सामने से हटती नहीं है और आज भी वो सारी चीज़ें सोच के ना मन एकदम इतना हो जाता है, काँप जाता है। क्योंकि चाचा जी का घर जो था ना, वो जस्ट हमारे जो घर है ना, मैंने भी आपको दिखाया था, उसके बिल्कुल सामने था। लेकिन जब से ऐसा सब हुआ ना, उन्होंने वो घर छोड़ दिया। ये यहाँ पे हमारा सबसे पहले जो पुराना घर था, अभी वहाँ आके फिर दोबारा से रहने लगे। और जब से ये सब हुआ है, तब से सोचिए मायके की पूरी रौनक जैसी चली गई है। नहीं तो हमारा काफ़ी बड़ा परिवार है और बहुत खुश रहते थे सब लोग, ठीक थे अपने अपने घर में। लेकिन जब एक परिवार की सारी खुशियाँ ख़त्म हो जाती हैं ना तो वो चीज़ नहीं होती है। वो काम तो देखिए सब होते हैं, क्योंकि इंसान के लिए ज़िंदा रहना है तो सब कुछ करना पड़ता है, क्योंकि मरने वाला तो चला जाता है, लेकिन जो लोग रह जाते हैं ना, उनके लिए बहुत मुश्किल होता है। लेकिन और सब कुछ अच्छा था, सब कुछ ठीक था और शादी भी हो गई थी उसकी, लेकिन पता नहीं भगवान की मर्ज़ी समझो या कुछ समझो तो ऐसी घटना हुई जिसके कारण आज बहुत बहुत टाइम बाद चार साल बीत चुके हैं। अब ये थोड़ा थोड़ा संभल पाए हैं। नहीं, एक दिन ऐसा था कि दिन रात कोई भी हो, किसी का जवान बेटा चला जाए तो सोचिए उस पर क्या गुजरती है। तो हमें भी इतना दुख होता था देख देख के बहुत ज़्यादा। तो अभी हर पूर्णिमा को ये कथा वगैरह कराते हैं क्योंकि अपना मन है, देखिए भक्ति में ही लग गया तो भक्ति में ही ठीक है। समय तो निकालना है, ज़िंदगी तो काटनी पड़ती है। तो बस यहाँ पे सबसे पहले सत्यनारायण भगवान का प्रसाद खा रहे हैं सब लोग, क्योंकि ये पूजा में पहले और प्रसाद सब यही बनता है, इसी का जो आटे का होता है, पंजीरी का, और इसमें चना डालते हैं, यही प्रसाद बनता है। और फिर मैंने बताया था ना कि छोटे छोटे बच्चे थे, खाने के लिए कन्याएँ थीं और हम लोग थे और कोई नहीं था। तो सुबह से ये ये सारी चीज़ें इन्होंने बना के तैयार कर ली थी और पूड़ियाँ हमने आके बनवा दी थी, तो खाना बन के हो गया था तैयार। और जब भी प्रसाद का खाना बनता है ना, खाने में पता नहीं कैसे इतना टेस्ट होता है, सच में अपने आप ही बोलते हैं ना भगवान की मेहर हो जाती है। तो पूड़ी सब्जी की, आलू की सब्जी थी, खीर, रायता और लेकिन प्रसाद बहुत अच्छा था। और टाइम हो गया, बज गए थे तीन हम लोगों को आज, मतलब हमारा पूरा दिन यहीं बीत गया था। तो अभी हम दूसरे रास्ते से जा रहे थे घर, हम आए थे दूसरे से और अभी ये दूसरा है, बाहर वाला रास्ता है। हमारा घर लगभग बीच बीच गांव में तो नहीं, फिर भी साइड ही में ही पड़ता है। तो बस, और दिन के टाइम है ना यहाँ बांध देते हम अपनी भैंस। और ये भैया की जगह है जो ताऊ के लड़के, ये भी जो साइड में है ना इधर, तो उन्हीं का घर है। परिवार क्योंकि हमारा बड़ा है, लेकिन यहाँ पर कुछ लोग रहते भी नहीं हैं, कुछ बाहर चले गए। तो आ गए घर और धूप हो रखी है बाहर बहुत ज़्यादा, तो बस थोड़ी बहुत देर करेंगे।
और मैं जानती हूँ कि वीडियो कई दिन लेट जा रहा है क्योंकि ये पूर्णिमा के दिन का व्लॉग था, लेकिन ऐसे ही हो पा रहा है अभी टाइम से हो
टाइम हो रहा बज रहे हैं शाम के साढ़े छः और आज वहाँ से आने के बाद कुछ नहीं, मैं थोड़ी सी देर लेट गई थी, थोड़ा सा सेहत सही नहीं लग रहा था और अभी बनाने जा रही हूँ खाना। बच्चे खेलने लगे हुए हैं, देखें।
तो बच्चे यहाँ पे खेल रहे हैं और फिर आगे कुछ किया नहीं था क्योंकि मेरा सिर दर्द करने लग गया था, पता नहीं क्यों। और थोड़ी सी देर वैसे तो सोई नहीं थी, लेकिन हाँ आराम जैसा किया था। और ये था आटा और ये थी आ, उसकी लौकी की जो वो बना के रख ली थी चटनी छौंक के इसको बनाया था, लौकी के पराठे बनाने की सोची थी सुबह, क्योंकि ऐसा हमें कुछ पता नहीं था। फिर चाचा जी ने फ़ोन कर दिया तो फिर अब ऐसे अच्छा नहीं लगता, नहीं जाते तो उनको और बुरा लगता, इस वजह से फिर हम चले गए थे। तो खाना फिर हमने न बनाया न खाया, पापा ड्यूटी गए थे तो उन्हीं के लिए सुबह बनाया था ना, उसी टाइम पे मैंने तैयारी कर ली थी पूरा, उसी टाइम पे लौकी वौकी को छौंक के रख दिया था और आटा भी एक साथ ही लगा देती हूँ सुबह में जब जाते हैं तब। तो फिर उसके बाद में फ़ोन आ गया था तो हम बच्चे हम सब वहीं खाना चले, खाना खाने के लिए चले गए थे। मम्मी पूर्णिमा का व्रत था तो मम्मी ने भी नहीं खाया था, तो फिर मैंने सारी चीज़ें उठा के फ्रिज में रख दी थी इतना सारा कुछ ख़राब करने से। तो बस अभी मैं बैठ गई हूँ खाना बनाने के लिए। और यहाँ पे मतलब कर मजबूरी हो गई है वैसे तो थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता है क्योंकि भैंसों की साइड है और खाना पीना बनाना थोड़ा सा, पर क्या करें फिर अंदर घर बंद है बिल्कुल, फिर वहाँ काला भी होता है और घुटन भी लगेगी अंदर करेंगे तो धुएँ से काला होता है, सबसे बड़ी बात ये है। तो इसीलिए इस साइड आके रोटी बनानी पड़ती है, कोई देखेगा तो अच्छा लगता नहीं है, पर क्या करें मजबूरी है इस वजह से। तो फटाफट से चलिए सेक लेते हैं सारे लौकी के पराठे, और बच्चे खाएंगे पहले तो, पर मेरे बच्चे तो नहीं खाते हैं।
गया था जो। पराठे खा ले चल। लौकी के।
तो ये देखिए ये सारे पराठे बन के हो गए तैयार, और मैं और दीदी और मम्मी, मम्मी नहीं सब लोगों ने खा लिया, बस मैं और दीदी रह गए हैं। तो चलिए आप लोग भी खा लीजिए दही के साथ, और मिलती हूँ नेक्स्ट एक अच्छी सी वीडियो ब्लॉग के साथ में। अभी रात का समय हो रखा है तो आप सभी को गुड नाइट और थैंक यू फॉर वॉचिंग।